नई दिशाये राष्ट्रिय शेक्षिक अनुसंधान इवं प्रशिक्षन प्रशिक्षिक अनुसंधान परिशत के केंद्रिय शेक्षिक प्रवध्योगी की संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तु थे लिंग भेत के अंतर के कारण पैदा हुई सामाजिक समस्याओं पर आधारित इस शंकला के अंतरगत कारिक्रम हमारी मा अधिन देखा अभी तक रमेश नहीं आया थोड़ी देर में सूरत छिप जाएगा अंधेरा हो जाएगा फिर कैसे खेलेंगे पता पिर तो चैया थी में नहीं तरफ़ शुड्य प्रटा उनवीटेशलो किरने अंतर क्षस्याओं होगा गेंविक्दू निठीच सब्सक्रम जाना शुम्मिटश फिर कोता है 的जस्वश्ञां मैं लो पकड़ो गेन क्या हुआ अकिल चोट लग गई नहीं कुछ जादा नहीं है अरे तुम्हारे अंगूठे पर ये पट्टी कैसे है मैं गेन पकड़ने की कोशिश कर रहा था ना तो गेन चोट पर लग गई और ये चोट कैसे लगी अंगूठा कट गया था कट गया था कैसे अरे वो देखो रमेश आ गया माफ करना दोस्त आज तुम फिर देल से आए देखो मैंने तुमसे पहले भी कहा है कि जब मेरी मा काम से वापिस आती है मैं तभी खेलने आ सकता हूँ लेकिन रमेश लेकिन रेकिन कुछ नहीं अखिल तुम समस्ते क्यों नहीं तुम्हारी मा की तर है मेरी मा घर पर नहीं रहती वह दफ्तर जाती है काम करने तो तुम्हारा मतलब है कि हमारी मा कुछ काम ही नहीं करती क्या करती है सारा दिन घर में ही तो रहती है अच्छा और घर में क्या कोई काम ही नहीं होता क्या काम होता है अच्छा जी कभी घर पर रहकर मा के काम गिनो तो पता चलेगा कि वो कितना काम करती है और क्या जानते हो परसो क्या हुआ क्या हुआ मा को बुखार आ गया वो तो ये कहो कि इत्वार था छुट्टी का दिन नहीं तो ना मैं और ना मेरी बेहन स्कूल जा पाते और ना पिताजी अपने काम पर क्यूं क्या हुआ रोज सुभा हमें मां उठा दिये ना लेकिन पर्सों अखेल अखेल उठो बेटा उठो देखो सूरच चड़ाया है चलो उठो अरे पिताजी आप मां कहा है बेटा तुम्हारी मां को कल राज से तेज बुखार है अच्छा सारी रात बेचैनी रही सुभा के समय जाकर आख लगी है उनकी वो सो रही है मैंने सोचा नाश्ते का प्रबंध हमें ही करना चाहिए हां पिताजी बिल्कुल मां को आराम की जरूरत है आब चलिये मैं भी आता हूं फीक है aliens तुम राधा कहा है पिता जी वो घर की सफाई कर रही है हम और तुम नाश्ता बनाएंगे ठीक है ना ठीक है मैं अभी आया पिता जी जल्दी आजाना अच्छा पिता जी अखिल देखो बेटा मैंने वो दूद उबालने रखा है तुम जरा नजर अखना अच्छा मैं इतना ये डबल रोटी सेखता हूं अच्छा डबल रोटी आज क्या डबल रोटी खाने पड़ेगी मा तो रूस तासा नाश्ता बनाती है आँ बेटा लेकिन आज मा बीमार है न आखी है अफर मुझे कुछ और बनाना आता ही नहीं कोई बात नहीं डबल ओढ़ने अजमें अच्छात टी क्या लोटी सेखते है मुझे मालु में वो कहा है अभी लाया ये रखा यहां अलमारी में यह लीज़े अच्छा, तो इस पर डबल रोटी शेखते हैं हाँ, इस पर डबल रोटी के टुक्रे रखिये और फिर इसे आग पर रखिये डबल रोटी सेख जाएगी अच्छा, बस इतना ही ठीक है तो यह रहे डबल रोटी के चार टुक्रे हाँ अखिल, तुम कितने खाऊगे? मैं? दो. ठीक है, दो तुम्हारे हो गए. दो तुम्हारी बहन के और दो मेरे. तो यह हुए कुल छे. और मा की बिजाजी, डबल रोटी तो वो भी खा सकती है. हाँ, वो भी खा सकती है. तो यह हुए कुल आठ. हुआ है थीक पहले चार सेखते हैं आहां मैं मैं किया यह क्या हुआ जलता है राधा से कुछ तूट गया है राधा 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 στο राधा क्या हुआ बेटे कुछ गिर गया क्या मैं में में इसके ज़ाड पोच कर रही थी कि ये फूल दान गिर गया ओ फो राधा तुम कोई काम ठीक से नहीं कर सकती जानती हो ये फूल दान पिताजी पिस्टी दिवाल पर लाया थे कितना महगा था फो चुप रहा है ना रा चलो जैट पटासु पहुचो अपने हाँ आशा बाज अच्छ लाव बेटा लाव ये जालू मुझे दे दो जरा मैं काँच बटोर दूं अरे हां अखिल जरा एक कागास दो दो इस काँच को बटोर कर फैंकना है अखिल पिता जी लगता है कुछ जल रहा है हां हां कुछ बद्बू तो आ रही है हां अरे बाप्रे वो मैंने डबल लोटी सेखने रखी थी ना लगता है जल गई राधा बेटे तुम ये काँच बटोर हो मैं जरा डबल लोटी देखूं जाकर क्या हुआ उसका तो तुमने उस दिन जली हुई डबल रोटी खाई अरे जली हुई डबल रोटी क्या उस दिन तो दूद भी नहीं मिला जब मैं और पिताजी रसोई घर कियों दोड़े तो देखा कि डबल रोटी के टुक्रे भी जल चुके हैं और दूदूबल कर आदे से जाधा बह चुका है सफाई करने में और आदा घंटा लग गया तो फिर तुमने नाश्ता किया या नहीं बस पिता जी ने जैसे जैसे चाय बनाई और कच्छी डबल रोटी पर मखन लगा कर हमें नाश्ता कराया फिर हमने जाकर मा को जगाया और उन्हें भी पही नाश्ता कराया और तुम्हारा अंगुठा कैसे कटा ये ये सबजी काटते हुए कटा तुमने सबजी काती हाँ भई नाश्ता तो पेट भर कर किया नहीं था इसलिए दुपहर तक फूक लगने लगी माने बहुत कहा कि वो उटकर खिजरी बना देगी लेकिन हमने उन्हें उठने ही नहीं दिया मेरी बहन भोली कि अगर आटा गुंदा हुआ हो तो वो पनाठे बना देगी पापा ने मुझसे कहा कि मैं लौकी काट दू तो वो सबजी बनाने की कोशिश करेंगे फिर तुमने लौकी की जगे अपना अंगुठा काट लिया हा आते थे हां आते थे लेकिन आटा गुंदा हुआ हो तब थो अच्छा फिल क्या हुआ पापा ने कहा आटा गुंदने में क्या बड़ी बात है उन्होंने कनस्ते से आटा निकाला और उसमें पानी डाला बस परात में आटे का तला अब बन गया मतलब ये कि तुम लोग झृषरी बनाई नहीं हमने मा को उठने नहीं दिया उन्हसे पूछ पूच कर खिच्छी बनाई खुद भी खाई और मा को भी खिलाई जांते हो मा को घच्छी बहुत स्वादिश्च लगी क्यूंद नहीं आप कहो रमेश घर पर रहने वाली मा कितने कां म करती है आ हां या जिससे वो सब ना हो जो पर्स हुआ था हमारी मां अभियाब सुन रहे थी ये कारिक्रम आलेक डॉक्टर शेशी शर्मा विशेश संयोजन ममता गुपता कलाकार अभय भार्गव यमन कौशिक मालती कौशिक प्रशान्चिरिवास्तव और सुबही वकील धन्यांकन सतीश लाड़े तथा नर्माण एवं प्रसुती वंदना निगम